ओके, तो कंटिन्यू करते हैं। तो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल जो थे, चार्टर ऑफ 1833 के थ्रू बना दिए गए the governor general of India. अब जो बंगाल का गवर्नर जनरल था उसको कहा कि अब आप इंडिया पे राज करिए, आप इंडिया को कंट्रोल करिए, तो आपके लिए रिस्पेक्ट भी बढ़ जाएगी। और who become the first governor general of India? Yes, William Bentinck. और पूरे इंडिया की जो रेवेन्यू कलेक्शन थे और जो एडमिनिस्ट्रेशन पावर थे वो किसके पास आ गए? आ गए सर विलियम बेंटिक या the first governor general of India के पास आ गए। ओके, 1833 का जो चार्टर था इसमें एक लॉ कमीशन, एक विधि आयोग की भी स्थापना की गई, क्योंकि बहुत ज़्यादा डिस्प्यूट्स बढ़ रहे थे इंडिया में एडमिनिस्ट्रेशन को लेके, ट्रेडिंग को लेके। तो ब्रिटिश पार्लियामेंट ने कहा कि चलिए एक कमीशन हम स्टैब्लिश कर देते हैं, जो भी डिस्प्यूट है उस पर वो डिसीजन लेगा, मतलब जो भी विवाद है कानूनी उस पर वो डिसीजन लेगा। तो लॉ कमीशन जो है ये बनाया गया। इस लॉ कमीशन विधि आयोग का जो हेड था वो थे मैकाले, ये बहुत इंपॉर्टेंट नाम है। तो लॉ कमीशन जो बना 1833 चार्टर में उसके हेड थे मैकाले, ठीक है। साथ ही एक और चीज़ आई कि जितने भी एक्ट जो 1833 चार्टर से पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल ने बनाए वो रेगुलेशन कहलाएंगे, लेकिन 1833 के बाद जितने भी रेगुलेशन बने उनको एक्ट कह दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर प्लस ट्वेंटी कर लो, तो फिर प्लस ट्वेंटी ईयर्स के बाद 1853 का एक्ट आया, ठीक है। अब देखना जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में 24 मेंबर्स थे ना, 1773 के एक्ट में हमने पढ़ा था, डायरेक्टर कितने थे? 24 थे। उन 24 डायरेक्टर्स को अब 18 कर दिया गया, ये कहा गया कि चलिए 18 कर देते हैं, 6 माइनस। अब इन 18 में से भी जो 1/3 थे यानी कि 6 जो थे वो कौन लेके आ रहा था, वो किसके रिप्रेजेंटेटिव थे? वो क्राउन के रिप्रेजेंटेटिव थे, हर मैजेस्टी उनको भेजती थी अपॉइंट करके। जो पेमेंट थी अथॉरिटीज़ की, अभी तक जो पेमेंट थी अथॉरिटीज़ की वो डिसाइड करती थी कौन? ब्रिटिश पार्लियामेंट। लेकिन जो पेमेंट किया जाता था वो किससे किया जाता था? इंडियन ट्रेजरी से किया जाता था, भारत के कोष से किया जाता था। लेकिन अब क्या आ गया 1853 के चार्टर में कि जो भी अधिकारी इंडिया में है उनका पेमेंट जो है वो पार्लियामेंट डिसाइड करेगा और पे कौन करेगी? ईस्ट इंडिया कंपनी करेगी। कैसे कर रही है ये इंडिया, ईस्ट इंडिया कंपनी जाने, ठीक है। जो लॉ कमीशन था जो बनाया गया था 1833 में, जो लॉ कमीशन बनाया गया जिसके हेड मैकाले थे, लॉ कमीशन को एक और राइट दिया गया 1853 में कि आप गवर्नर जनरल की जो काउंसिल है उसके परमानेंट मेंबर बन जाइए, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लॉ कमीशन जो इंडिया का था इसके एक मेंबर को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के एग्जीक्यूटिव काउंसिल का परमानेंट मेंबर बना दिया गया। और ये जो लॉ कमीशन था इस पे नज़र रख रहा था ब्रिटिश लॉ कमीशन, ठीक है। तो अब एग्जीक्यूटिव काउंसिल जो थी उसमें एक लॉ कमीशन का मेंबर भी था। और साथ ही एग्जीक्यूटिव काउंसिल जो थी पहले उसमें कितने मेंबर्स थे, स्टार्ट याद करो, पहले थे 4, फिर कितने कर दिए 3, लेकिन अब बढ़ा दिए गए मेंबर्स 1853 के लॉ से क्या कितने हो गए, 12 मेंबर्स हो गए।
साथ ही जो सिविल सर्विसेज के लिए एग्ज़ाम थे अब सब के लिए ओपन हो गए और ब्रिटिश पार्लियामेंट ने कहा चलो सब खुश हो जाओ, क्योंकि अब सिविल सर्विसेज में कोई भी आके अप्लाई कर सकता है, कोई भी एग्ज़ाम में बैठ सकता है। ये कोशिश 1833 में भी की गई थी, हम लोगों ने देखा था, लेकिन विरोध के कारण क्या हुआ था, इसको वापस ले लिया गया था। लेकिन 1853 में फिर ये लॉ फाइनलाइज कर दिया गया। ओके, तो जैसा कि मैंने आपको बताया था इससे पिछले वीडियो में कि हम लोग जो इतिहास के पन्नों को देखते हैं, constitution के इतिहास को, हिस्ट्री ऑफ constitution, उसमें दो पन्ने हैं। पहला पन्ना तो जो है the rule of company, East India Company का शासन, और सेकंड जो है वो है रूल ऑफ क्राउन, यानी कि हर मेजेस्टी, यानी कि क्वीन का शासन। ठीक है, तो हम लोग देख चुके हैं कि कंपनी ने क्या किया, ऊधम मचाया। अब हमको ये देखना है कि भाई 1853 के जस्ट फोर इयर्स के बाद, चार साल के बाद ही क्या हो गया, द रिवॉल्ट, है ना, सिपॉय म्यूटनी जिसको बोलते हैं, तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, आई मीन टू से। ठीक है, तो जब ये हुआ तो ब्रिटिश पार्लियामेंट और ईस्ट इंडिया कंपनी सभी सदमे में थे, ऑल आर शॉक्ड। तो ब्रिटिश पार्लियामेंट ने फिर एक और एक्ट जो है पास किया जिसको कहा गया 1858 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट। ठीक है, इसके बाद जितने भी एक्ट आएंगे उनको हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट ही कहेंगे। ठीक है, तो फर्स्ट एक्ट जो रिवोल्ट के बाद आया, जहाँ से क्राउन का रूल स्टार्ट हुआ, उसको कहते हैं 1858 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट। ये देखो भाई क्राउन, कोशिश तो की है मैंने बनाने की, although it's not very beautiful. तो क्राउन जो है इनका रूल शुरू हो गया, और क्राउन खुद तो आ नहीं सकता था यहाँ, है ना, तो क्राउन ने किसको भेजा, एक पोस्ट बनाया सेक्रेटरी ऑफ इंडिया या सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का एक पोस्ट बनाया जो कि मोनार्क को रिप्रेजेंट करे, जो क्राउन को रिप्रेजेंट करे। और ये जो सेक्रेटरी ऑफ इंडिया था, यानी कि बोल सकते हैं हिंदी में भारत सचिव, ये भारत सचिव कौन बना था, जो ब्रिटिश पार्लियामेंट का एक मेंबर होता था, उस ब्रिटिश पार्लियामेंट के मेंबर को प्रॉपर वोटिंग करके इलेक्शन के बाद इंडिया भेजा गया। तो जो सेक्रेटरी ऑफ इंडिया या भारत सचिव था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के बाद बना, वो कौन था, ब्रिटिश पार्लियामेंट का मेंबर था और भारत आके रिप्रेजेंट कर रहा था क्राउन को। और पहला सेक्रेटरी ऑफ इंडिया कौन बना, तो वो थे Edward Henry Stanley. Important name है Edward Henry Stanley become the first secretary of India और the state after the 1858 government of India act. ठीक है, साथ ही एक भारत सचिव, एक सेक्रेटरी का भी पोस्ट बनाया गया। ठीक है, जिसमें कितने मेंबर्स थे, 15 मेंबर्स थे। सॉरी यही है, सॉरी सॉरी यही है जो सेक्रेटरी ऑफ इंडिया जो बनाए गए थे ना, इनके लिए एक काउंसिल बनाई गई जिसमें 15 मेंबर्स थे। देखो फिर से देखना एक बार, एक काउंसिल बनाई थी किसके लिए, गवर्नर जनरल की हेल्प के लिए, उसमें कितने मेंबर थे, पहले 4 थे, फिर 3 थे, फिर 12 कर दिए, है ना। वैसे ही एक काउंसिल बनाई और उस काउंसिल को में 15 मेंबर्स थे, और ये काउंसिल किसकी हेल्प कर रही थी, सेक्रेटरी ऑफ इंडिया की, है ना। तो काउंसिल क्यों बनाई जाती है भाई, यहाँ वहाँ एक इंसान तो सारे काम करेगा नहीं, उसको हेल्पिंग हैंड्स चाहिए, तो वो हेल्पिंग हैंड्स जो थे वो एक निकाय बन जाता है।
तो भारत सचिव जो है 15 मेंबर्स की काउंसिल के साथ सर एडवर्ड हेनरी स्टेनले ने काम करना शुरू किया। और यहाँ पे एक और चेंज आया 1858 का जो लॉ था उसमें ये कहा गया कि अब जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया है वो अब कहलाएँगे दी वॉइस रॉय। वॉइस रॉय का मतलब होता है जूनियर किंग समझ लो या असिस्टेंट किंग समझ लो, यानी कि हिंदी में मैं बोलूँगी उपराजा, ठीक है, वो बना दिए गए। और फर्स्ट वाइस रॉय कौन कौन बने? जी हाँ बिल्कुल कैनिंग। मैं इनको कनिंग बोलती हूँ actually. So Canning become the first viceroy of the India after the 1858 government of India act, ठीक है। और इनसे ये कहा गया कि ज़्यादा मत उछलना, आप कुछ नहीं है, रिप्रेजेंटेटिव हैं क्राउन के, ओके। चलो उसके बाद ये जो कंपनी की आर्मी थी पहले किसके कंट्रोल में थी? पहले किसके कंट्रोल में थी? गवर्नर जनरल के कंट्रोल में थी, ठीक है। हम लोगों ने देखा था पहले के चार्टर में गवर्नर जनरल को सारे के सारे पावर दिए गए थे, मिलिट्री और एडमिनिस्ट्रेटिव पावर। लेकिन अब जो आर्मी थी, जितनी भी आर्मी थी, वो किसको दे दी गई? सेक्रेटरी ऑफ इंडिया को दे दी गई कि अब आप संभालिए आर्मी का पावर, ठीक है। और जो डुअल गवर्नमेंट आ गई थी, डुअल गवर्नमेंट हम लोगों ने देखी थी ना, the government of company and the government of British parliament, दो लोग थे ना, द्वैत शासन जिसको बोलते हैं, तो वो द्वैत शासन को भी ख़त्म कर दिया गया। और अब कोई बीओसी नहीं और कोई बीओडी नहीं, मतलब कोई अब बोर्ड ऑफ कंट्रोल नहीं और कोई बोर्ड ऑफ डायरेक्टर भी नहीं, ठीक है। और जो मिनिस्टर ऑफ इंडिया थे, पहले मिनिस्टर ऑफ इंडिया कौन बने? अब ये आप सोचेंगे कि ये मिनिस्टर ऑफ इंडिया कहाँ से आ गया। तो सेक्रेटरी ऑफ इंडिया के साथ साथ एक और पोस्ट बनाई गई थी मिनिस्टर ऑफ इंडिया की, और पहले मिनिस्टर ऑफ इंडिया जो बने थे वो थे चार्ल्स वुड। एग्जैक्टली वही चार्ल्स वुड जिनको एजुकेशन रिफॉर्म्स के लिए भी जाना जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ओके, तो जो नेक्स्ट हमारा एक्ट है वो है इंडियन काउंसिल एक्ट 1861। 1861 का इंडियन काउंसिल एक्ट है ना। तो इस एक्ट में क्या किया गया? इस एक्ट में ये किया गया कि जो ऑर्डिनेंस पावर है वो वाइसरॉय को दी गई। ऑर्डिनेंस हम जानते हैं, अध्यादेश है ना। जब पार्लियामेंट जो है वो नहीं होती है, एग्जिस्ट नहीं करती है, जब दोनों हाउसेज में से कोई एक हाउस नहीं है, तो क्या होता है, प्रेसिडेंट को पावर होता है, प्रेसिडेंट या राष्ट्रपति एक ऑर्डिनेंस जारी करता है, एक अध्यादेश जारी कर सकता है ना। जैसे कि कोई यदि एक्ट नहीं बन पा रहा ना, कोई यदि कानून नहीं बन पा रहा ना, तो प्रेसिडेंट, और ज़रूरी है वो कानून बनना, तो प्रेसिडेंट क्या करता है, तुरंत एक ऑर्डिनेंस निकाल देता है कि ठीक है आज से ये कानून है, है ना। तो बिल्कुल वो उसकी शुरुआत कब से हुई इंडिया में, तो वो उसकी शुरुआत हुई, ऑर्डिनेंस को पास करने की शुरुआत हुई इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 से, और ये पावर दी गई किसको, of course the viceroy of India. साथ ही डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर शुरू हुआ। अब डिसेंट्रलाइजेशन, अब आपको याद है सेंट्रलाइजेशन, डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब होता है विकेंद्रीकरण। क्या किया था 1773 एक्ट में पार्लियामेंट ने? ये किया था कि जो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल थे उनको ही सारी पावर दे दी थी। मतलब सारी पावर किसके पास थी? सेंटर के पास थी, केंद्र के पास थी, है ना। पहले केंद्र बंगाली था, कोलकाता ही था। फिर क्या हुआ कि 1861 के काउंसिल एक्ट में क्या कहा गया कि नहीं, अब सारी प्रेसिडेंसीज को, सारे स्टेट्स को अलग-अलग पावर देंगे और दो काउंसिल बनेंगी, एक सेंट्रल काउंसिल और एक स्टेट काउंसिल, बिल्कुल वही जिसे हम आज लोकसभा और राज्यसभा विधानसभा के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो इंडिया गवर्नमेंट जो है इनको काउंसिल मिल गए, है ना, सभाएँ मिल गई, एक सेंटर में और एक स्टेट में। और फिर आया इंडियन काउंसिल एक्ट 1892। क्या आया? इंडियन काउंसिल एक्ट 1892। अब दो काउंसिल बनी थी, इन काउंसिल में मेंबर भी तो चाहिए, है ना। तो ये मेंबर कैसे सिलेक्ट किए जाते थे? इलेक्शन से। चुनाव होता है ना, जैसे अभी चुनाव होता है, बिल्कुल वैसे ही चुनाव शुरू हो गए थे। लेकिन जो काउंसिल एक्ट 1892 है इसमें इनडायरेक्ट इलेक्शन किए गए, मतलब कॉमन पीपल को अधिकार नहीं था वोट डालने का, ऑफिसर्स ही वोट डालते थे, वही सिलेक्ट करते थे कि कौन इन काउंसिल का मेंबर होगा। लेकिन इसके बाद 1892 के एक्ट के बाद एक और चीज़ शुरू हुई, बहस करना और विचार विमर्श करना किसी भी सब्जेक्ट पे जो पब्लिक इंटरेस्ट का है, ये शुरू हो गया। जो हम आज देखते हैं ना लोकसभा राज्यसभा की कार्यवाही, वो कब शुरू हुई? 1892 में शुरू हुई। लेकिन कोई फ़ायदा नहीं था क्योंकि आम जनता जुड़ी हुई थी नहीं थी, इनडायरेक्ट इलेक्शन हो रहा था। हाँ, लेकिन ये है कि डिस्कशन शुरू हो गया था आम जनता के मुद्दों पर, ठीक है, और साथ ही साथ बजट पर भी। और इसके बाद जो आता है, इसके बाद आता है the Morley Minto reform and the Montagu Chelmsford reform and of course the act of 1935, जो हम अपने अगले लेसन में पढ़ेंगे। सो आई होप आपको ये सारे जो स्टेप्स हैं वो समझ में आ गए हैं। मुझे कमेंट करना। इस तरह से एक माइंड मैप आपको बनाना है अपनी कॉपी में, ताकि आपको ब्रीफ में ही सब कुछ याद हो जाए। इससे ज़्यादा और इसके बाहर कुछ भी नहीं पढ़ना है। Okay, thank you very much. और मुझे ज़रूर बताना कि क्या इम्प्रूवमेंट ज़रूरी है। Okay, take care, bye bye, keep learning.